डेट है आज 22 फरवरी 2022। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है टोंगा वॉल्केनिक इरप्शन। Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है ये। पिछले महीने एक वॉल्केनो इरप्ट हुआ था सदर्न पैसिफिक आइलैंड में। टोंगा नाम का आइलैंड है ये, टोंगा नाम का आइलैंड है। सिर्फ इसमें आपको लोकेशन याद रखनी है कहाँ पे है। ये वर्ल्ड मैप देख रहे हो आप, यहाँ पे ये पैसिफिक ओशन है, ये सदर्न पैसिफिक ओशन है सारा पार्ट, ये इक्वेटर है, इक्वेटर से इस तरफ सारा सदर्न पैसिफिक ओशन, ये टोंगा आइलैंड है। ये टोंगा आइलैंड में इरप्ट हुआ था। ये अंडर सी वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था जिसमें दो स्मॉल आइलैंड हैं, अनइनहेबिटेड आइलैंड, यानी कि उन पे कोई नहीं रहता आइलैंड पे। आइलैंड तो जानते हो ना आप, कोई ऐसी भूमि जो चारों तरफ से पानी से घिरी हुई हो। A land is surrounded by water from all the side. Hunga Ha'apai और हुंगा टोंगा दो नाम के आइलैंड है जिन पे कोई नहीं रहता, वो अंडर सी वॉल्केनिक इरप्शन होता है उन पे। अंडर सी का मतलब है समुद्र के नीचे ही, जैसे समुद्र के नीचे डूबे हुए हैं और उनमें इरप्शन होता है। ये टोंगा जो आइलैंड है ये रिंग ऑफ फायर के पास में ही बने हुए हैं। ये देखो आपने वर्ल्ड मैप पे देखा होगा, ये पैसिफिक ओशन है, इधर वाला पार्ट भी इधर वाला पार्ट भी। ये तो टू डी मैप दिखाया गया है और अर्थ तो गोल है। अगर हम इसे मिला दें तो ये इधर वाला पार्ट इधर जुड़ जाएगा, ये वाला पार्ट, ये ए वाला पार्ट बी के साथ जुड़ जाएगा। ये भी पैसिफिक ओशन है, ये वाला भी पार्ट पैसिफिक ओशन है। पैसिफिक ओशन में रिंग ऑफ फायर आप सब लोग जानते हो, अलग से लेक्चर में भी पढ़ा हुआ हमने रिंग ऑफ फायर क्या है। यहाँ पे और यहाँ पे ये रिंग ऑफ फायर है। रिंग ऑफ फायर इसलिए बोलते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा वर्ल्ड के यहाँ पे लार्जेस्ट वॉल्केनो अर्थक्वेक यहीं पे आते हैं। और रिंग ऑफ फायर के पास ही टोंगा ये आइलैंड है जहाँ पे ये वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था। ये वॉल्केनिक इरप्शन आपको इसमें इतना याद रखना है कि एक तो ये सबसे लार्जेस्ट, सबसे ऊंचा वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है, और कहाँ पे इसकी लोकेशन याद रखनी है। ये लोकेशन हम तो हमने देख ही लिए। नासा के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने टोंगा आइलैंड जो ये है, यहाँ पे जो वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था उसकी हाइट नापी थी, मेजर की थी। ये अब तक का हाईएस्ट वॉल्केनिक इरप्शन है, यानी कि इसने जो वॉल्केनो से ऐस निकलती है ना, राख वगैरह निकलती है। देखो वॉल्केनो तो आप जानते हो ना, हिंदी में ज्वालामुखी बोलते हैं। अर्थ क्रस्ट में क्या होता है, फिसर हो जाती है। फिसर का मतलब है दरार, क्रैक, क्रैक पड़ जाती है। जैसे ये अर्थ है, दरार पड़ गई तो अंदर से लावा बाहर आता है। इसी प्रोसेस को बोलते हैं forming of fissure on the earth surface and lava is easing out from और विद इन दी अर्थ। तो इसी को बोलते हैं वॉल्केनिक इरप्शन या वॉल्केनो। तो वॉल्केनो जो निकलता है इसके साथ साथ बहुत सारे मिनरल्स भी आते हैं, खनिज पदार्थ, लोहा, आयरन यानी कि निकल, कोबाल्ट, बहुत सारे मिनरल्स आते हैं, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम वगैरह कुछ भी आ सकता है जो अर्थ के अंदर उस टाइम पे वहाँ जगह पे है।
जो एस इससे निकलती है, यानी कि जो मिनरल्स या राख वगैरह जो इससे निकलती है, वो सेटेलाइट ने इसकी हाइट मेजर की। 15 जनवरी को इरप्शन हुआ था इसका, और इसकी हाइट मेजर की कि ये मीजोस्फेयर तक इसकी हाइट गई। मीजोस्फेयर आप जानते हो क्या होता है? देखो भाई साहब, ये अपनी अर्थ है, अर्थ से हम ऊंचाई पे जाएँगे, किसी भी तरफ चारों साइड में ऊंचाई पे जाएँगे, लगभग 15 किलोमीटर के लगभग। ये ट्रोपोस्फेयर है, ले, ये लेयर आपने अर्थ की एटमॉस्फेयर की लेयर पढ़ी होंगी। उससे ऊपर जाएँगे तो स्ट्रेटोस्फेयर है लगभग 50 किलोमीटर तक, और उससे ऊपर 50 से ऊपर 90 किलोमीटर तक ये मीजोस्फेयर है। तो ये मीजोस्फेयर तक इतनी ऊंचाई तक गया है ये, लगभग 36 माइल ऊंचाई तक, 36 माइल, और एक माइल में लगभग 1.5 किलोमीटर होते हैं अगर किलोमीटर में निकालना है तो आपको। नेक्स्ट टॉपिक है लक्ष्य जीरो डंप साइट। ये Prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है एनवायरनमेंट के टॉपिक में। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी अप्रूवल दे दी है कि जो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने एक प्रपोजल भेजा था सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कि हमें क्या है, अपने सिटीज़ में कुछ सिटी हैं, शहर हैं, उनमें जीरो डंप साइट लेके आना है। जीरो डंप साइट का मतलब कि सिटी एरियाज में, शहर में डंपिंग ना हो, किसकी, वेस्ट की, सॉलिड वेस्ट होता है जो, उसकी डंपिंग ना हो। Do away with करना है इसको। Do away with का मतलब है कि इसको बिल्कुल हटाना है, हटाना, do away with इसको हटा देना है जो सॉलिड वेस्ट डंप हो रखा है सिटीज़ में। यानी कि देखो जो कूड़ा या आपका डंप होता है, डस्ट होती है, एक जगह जगह पे घरों से या फैक्ट्रियों से निकला हुआ कूड़ा एक जगह इकट्ठा हो जाता है तो डंप साइट बना देते हैं। साइट का मतलब होता है जगह और डंप मतलब कूड़ा वगैरह, डस्ट वगैरह। तो ये जो है डंप साइट क्रिएट हो जाती है सिटीज़ में, इनकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान होता है और बहुत ज़्यादा जगह घेर लेता है, पॉल्यूशन होता है उसकी वजह से। तो इनको हटाना है, इसके लिए सेंट्रल को प्रपोजल भेजा था, सेंट्रल ने अप्रूवल कर दिया है कि इसके रेमेडिएशन के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ असिस्टेंस देगी, फाइनेंशियल असिस्टेंस। 77.7 करोड़ रुपए दिए हैं, 235 करोड़ का प्रपोजल था इसके लिए। इसमें से सेंट्रल गवर्नमेंट ने मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर है जो, मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर ने 77 करोड़ रुपए दिए हैं लक्ष्य जीरो समटाइट के लिए, जम लक्ष्य जीरो डंप साइट के लिए। 260 सिटीज है पाँच स्टेट और यूटीज में जो आइडेंटिफाई की गई है, जिनमें जो गार्बेज फ्री बनाना है उन सिटीज़ को, यानी कि वहाँ से बिल्कुल कूड़ा करकट हटा, हटा देना, सिटीज़ में जमा नहीं होना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी 1 अक्टूबर को अनाउंस किया था इंडियन सिटीज़ को गार्बेज फ्री किया जाएगा under Swachh Bharat mission urban 2.0। ये जो मिशन चला रखा है स्वच्छ भारत मिशन का, इसका सेकेंड फेज के दौरान ये किया था कि अर्बन साइट को गार्बेज फ्री बनाया जाएगा। और लक्ष्य जीरो डंप साइट मिशन है जो, इसके लिए लगभग 16 करोड़ टन्स जो डंप साइट वेस्ट है उसको 15,000 एकड़ की जो ज़मीन पे है, लैंड पे जो इतना जो कूड़ा करकट जमा हुआ है उसको हटाना है इसके थ्रू।
सिग्निफिकेंस क्या होंगे इस प्रोजेक्ट के? सिग्निफिकेंस यही होंगे, एक तो इसकी वजह से जो थ्रेट होती है, खतरा होता है एनवायरनमेंट को, पर्यावरण को, जिसकी वजह से एयर पॉल्यूशन हो जाती है इस वेस्ट की वजह से, ये डंप साइट है जो, क्योंकि देखो एक जगह पे कूड़ा वगैरह इकट्ठा रहेगा उसकी वजह से वहाँ पे वायु भी प्रदूषित होगी और वाटर भी प्रदूषित होगा, वाटर पॉल्यूशन भी होगा। वहाँ पे वेस्ट के माउंटेन जमा हो जाते हैं भाई साहब, पहाड़ जमा हो जाते हैं, जमा होते होते यहाँ पे फेंका है कूड़ा, फेंकते गए फेंकते गए, पहाड़ सा जम जाता है। और अर्बन सिटीज़ में वो पब्लिक हेल्थ और इन्वायरमेंट के लिए कंसर्न बन जाता था, प्रॉब्लम बन जाता, परेशानी बन जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है तारापुर मैसेकर, Prelims और जीएस पेपर वन के लिए इंपॉर्टेंट है। बिहार ने अभी 15 फरवरी को शहीद दिवस कॉमेमोरेट किया अपने बिहार का। क्यों? क्योंकि 15 फरवरी को ही 1932 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने तारापुर जगह है बिहार में, वहां पे 34 फ्रीडम फाइटर को मार दिया था। 34 फ्रीडम फाइटर यानी कि जिन्होंने आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी। और ये जो तारापुर मैसेकर है, मैसेकर का मतलब होता है हत्याकांड। तारापुर मैसेकर, जलियांवाला बाग मैसेकर जो हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड, उसके बाद सेकंड लार्जेस्ट ये है मैसेकर जो जलियांवाला ये जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, अमृतसर में हुआ था 1999 को, और ये 1932 में हुआ था तारापुर में, बिहार में। यहाँ पे कुछ यंग फ्रीडम फाइटर के ग्रुप थे, फाइटर, वो उन्होंने यहाँ इंडियन नेशनल फ्लैग को होइस्ट करने का प्लान बनाया था। होइस्ट का मतलब है इंडियन नेशनल फ्लैग, यानी कि भारत का झंडा लहराने का प्लान बनाया था प्रोटेस्ट के दौरान थाना भवन पे। लेकिन यहाँ पे कुछ ब्रिटिश सोल्जर आ गए और गोलियां चला दी, यहाँ पे मार दिया लोगों को, 34 फ्रीडम फाइटर को। ये प्रोटेस्ट क्यों कर रहे थे, विद्रोह क्यों कर रहे थे ये लोग जो आए थे यहाँ पे तारापुर में, तारापुर में थाना भवन के पास जो लोग आए थे और झंडा फहरा रहे थे, क्यों विरोध कर रहे थे? ये प्रोटेस्ट और विरोध कर रहे थे क्योंकि गांधी जी को अरेस्ट कर लिया था अंग्रेजों ने। गांधी इरविन पैक्ट का जब कोलैप्स हो गया था उसके बाद 1932 में महात्मा गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया था। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी को राहुल लाहौर में 1931 में फांसी पर लटका दिया था। नेहरू जी, पटेल जी और राजेंद्र प्रसाद जी को, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद और वल्लभ भाई पटेल जी को भी गिरफ्तार कर लिया था। तो इन सबके विरोध में, सबके विरोध में ये इकट्ठा हुए थे तारापुर जगह में थाना भवन पे, और वहां इन्होंने झंडा लहराया था और विरोध कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो इसी के विरोध में अंग्रेजों ने यहाँ इन पे गोलियां चला दी और मार दिया था। नेक्स्ट टॉपिक है folk island, Falkland island. Falkland island है, एक आइलैंड का ग्रुप है भाई साहब ये। इसमें इतना याद रखना है कि इसकी लोकेशन कहाँ है और अब किसके कब्जे में है ये, अब कौन इस पे रूल करता है। अब जो रूल करता है ब्रिटिश गवर्नमेंट इस पे रूल करती है, जिसने हमारे इंडिया पे लगभग 250 साल राज किया, गुलाम बना के रखा। ये भाई साहब ये है ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम भी बोलते हैं। इनमें थोड़ा बहुत फ़र्क है, आपने पढ़ा भी होगा एनसीईआरटी में।
ये है भाई साहब आपका फोकलैंड आइलैंड, ये वाला फोकलैंड आइलैंड है, ये यूके के कब्जे में है, ये साउथ अमेरिका है, साउथ अमेरिका के पास है ये फोकलैंड आइलैंड अटलांटिक ओशन में। इसके दो पार्ट हैं, दो पार्ट हैं यहाँ पे, एक तो ईस्टर्न फोकलैंड आइलैंड है और एक वेस्टर्न है, इधर वेस्टर्न है इधर ईस्टर्न है, ये आइलैंड है। और देखो यूके के यहाँ पे और भी आइलैंड है, एक साउथ सैंडविच, ये भी यूके के आइलैंड है ये भी, और ये साउथ जॉर्जिया, ये भी यूके के आइलैंड है, ये यूके के कब्जे में भी है, यूनाइटेड किंगडम के कब्जे में या ब्रिटेन के कब्जे में। लेकिन फोकलैंड आइलैंड इस पे अभी न्यूज में इसलिए आया क्योंकि अर्जेंटीना क्या है, इस पे क्लेम ठोकता है। अर्जेंटीना कहता है ये वाला कंट्री अर्जेंटीना कि ये हमारा आइलैंड है और हमें वापस करना चाहिए यूके को, तो इसका विरोध करता रहता है। और चाइना ने अभी चाइना ने ये कमेंट किया है कि अर्जेंटीना का ही क्लेम है इन पे, अर्जेंटीना का क्लेम सही है, दावा सही है और अर्जेंटीना का ही होने चाहिए आइलैंड। तो इसलिए न्यूज में आया क्योंकि चाइना ने अर्जेंटीना को सपोर्ट किया है इसके लिए। लोकेशन हमने देख लिए कहाँ पे है, साउथ वेस्ट अटलांटिक ओशन में है, साउथ अमेरिका के सदर्न मोस्ट पॉइंट पे। इसकी पोजीशन है जो सदर्न और वेस्टर्न हेमिस्फेयर के अंदर है अर्थ के, और फोकलैंड आइलैंड को मालविनाज आइलैंड भी बोलते हैं। अर्जेंटीना का क्लेम कब से है और क्यों करना चाहता है ये क्लेम और क्या रीजन देता है अर्जेंटीना। ब्रिटिश ने देखो 1765 में पहली बार फोकलैंड आइलैंड में, वेस्ट फोकलैंड आइलैंड में सेटलमेंट किया अपना, यानी कि 1765 में आया था फोकलैंड में ब्रिटिश गवर्नमेंट। फिर उसके बाद 1770 में, 1770 में स्पेनिश गवर्नमेंट ने इसको ले लिया ब्रिटिश गवर्नमेंट से। फिर ब्रिटिश वेस्ट फोक आइलैंड में दोबारा से 1771 में दोबारा से रिस्टोर कर लिया क्योंकि वार चल रहा था उस टाइम पे। लेकिन बाद में फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट 1774 में विथड्रॉ कर गई, बाद में निकल गई इकोनॉमिक रीजन की वजह से, क्योंकि इसको हैंडल नहीं कर पा रहे थे तो यहाँ से निकल गई। लेकिन इन्होंने अपना क्लेम नहीं छोड़ा। जब ब्रिटिश गवर्नमेंट चली गई थी 1774 पे, 1774 में, तो इन्होंने अपना दावा नहीं छोड़ा, क्लेम नहीं छोड़ा फोकलैंड आइलैंड पे, तभी भी अपना मानते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट 1774 के बाद निकलने के बाद। लेकिन स्पेन ने यहाँ पे ईस्ट फोकलैंड आइलैंड में 1811 तक, 1811 तक अपना क्लेम रखा, सेटलमेंट रखा। यहीं पे स्पेन के लोग रहते थे। स्पेन तो आप जानते हो कहाँ पे, ये ब्रिटेन के पास ही स्पेन है। ये देखो भाई साहब, ये यूरोपियन कंट्री स्पेन, अब दिखाई दे रहा होगा छोटे में कहाँ पे। ये स्पेन ने 1811 तक यहाँ पे राज करके रखा और ये इसका नाम रख रखा था फोकलैंड आइलैंड का स्पेन ने, सोलेदाद आइलैंड ये बोलते थे। 1820 में फिर अर्जेंटीना गवर्नमेंट ने, जब अर्जेंटीना गवर्नमेंट ने अपनी आज़ादी डिक्लेयर कर दी स्पेन से, क्योंकि स्पेन राज कर रहा था अर्जेंटीना में, स्पेन का गुलाम था अर्जेंटीना। लेकिन 1820 में अर्जेंटीना ने अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी।
और अर्जेंटीना ने डिक्लेयर तो की थी 1860 में इंडिपेंडेंस, लेकिन 1820 में फिर फोकलैंड आइलैंड पे अपनी सॉवरेंटी प्रोक्लेम कर दी। 1816 में आज़ादी डिक्लेयर कर दी, फिर चार साल बाद अर्जेंटीना ने 1820 में फोकलैंड आइलैंड पे भी अपनी सॉवरेंटी डिक्लेयर कर दी कि हमारा है फोकलैंड आइलैंड और हमारे पास आना चाहिए। लेकिन वार और डिस्कशन के बावजूद भी यूनाइटेड नेशन में डिस्कशन हुआ और वार भी हुआ बहुत सारी कंट्रीज़ के बीच में, स्पेन, यूके, लेकिन सॉवरेंटी अब तक भी पॉइंट ऑफ कंटेंशन बनी हुई है, यानी कि झगड़े का कारण बनी हुई है और अभी भी यूके के पास है। यूके अपना यहाँ पे यूके की फोर्स रहती है और यूके यहाँ पे रहता है फोकलैंड आइलैंड में। नेक्स्ट टॉपिक है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, Prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। सात साल पूरे हो चुके हैं इसको 2022 में, और सात साल के बाद इसकी परफॉर्मेंस क्या रही है इसको ऑब्जर्व किया गया, इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसा रहा, इसलिए ये न्यूज में है। 2016 में इसको लॉन्च किया गया था 18 फरवरी 2016 में। मेरी पॉलिसी मेरे हाथ इसके अंदर लॉन्च की गई थी। इसमें यह है, इसी स्कीम के अंदर जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है इसी के अंदर ये लॉन्च की पॉलिसी, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ। इसमें हर एक किसान के घर तक जाना है, डोर स्टेप तक, और उसे बताना है कि अपनी क्रॉप का इंश्योरेंस करा लीजिए, यानी कि किसान की फसल का बीमा, इंश्योरेंस। अगर किसान की फसल मान लो ख़राब हो जाए, ओले पड़ जाए, या मान लो कोई और बारिश वारिश तेज आ जाए, या कोई और अर्थक्वेक वगैरह, या कोई और क्लेमिटी संकट डिजास्टर आ जाए, उसके कारण फसल खराब हो जाए, तो उसके थ्रू जब मान लो किसान की फसल खराब हो गई, तो अगर किसान की फसल का इंश्योरेंस हो रखा है तो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट द्वारा कुछ एजेंसी होगी या प्राइवेट कंपनी होगी, इंश्योरेंस वाली कंपनी, वो इंश्योरेंस करेगी जो क्रॉप का। अगर फसल खराब हो गई तो किसान की फसल का रुपया देगी वो, ये फ़ायदा होगा किसान को। और जब देखो इंश्योरेंस कराते हैं तो प्रीमियम देना पड़ता है। प्रीमियम का मतलब ये है, देखो भाई साहब, जैसे आप बैंक से लोन लोगे या किसी आदमी से लोन लिया आपने, तो लोन चुकाओगे आप, मान लो आप किस्तों में चुका रहे हो, इंस्टॉलमेंट बोलते हैं इंग्लिश में किस्त को, आप किस्तों में चुका रहे हो, इंस्टॉलमेंट में वापस दे रहे हो। मान लो आपने इंस्टॉलमेंट लगा ली एक हज़ार रुपये मैं दूँगा आपको पर मंथ, फिर उस पर आप क्या है इंटरेस्ट भी देते हो, इंटरेस्ट भी देते हो, ब्याज भी देते हो उसे। तो अगर यही, यही मान लो अगर आपको इंश्योरेंस कराना है, इंश्योरेंस कराना और इंश्योरेंस आपने मान लो एक लाख का, दो लाख का, कितने का भी कराया है और उसकी आपको रकम देनी है पर मंथ या पर ईयर, कैसे भी देनी है आपको, जो आप रकम दोगे वो भी एक तरह से इंस्टॉलमेंट या किस्तों में दोगे आप महीने में या साल में, लेकिन इंश्योरेंस के टाइम पे उसको इंस्टॉलमेंट या किस्त नहीं बोलते।
उसको क्या बोलते हैं? उसको प्रीमियम बोलते हैं। है वही चीज़, जैसे आपने लोन लिया वापस दिया, लेकिन उसको प्रीमियम बोलते हैं। तो प्रीमियम जो देना होता है, इसमें किसान का गवर्नमेंट सहायता करती है इस स्कीम के अंदर। और घर घर जाके उसको बता रही है, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ में कि आप अपनी फ़सल की इंश्योरेंस करा लीजिए, बीमा करा लीजिए। इसमें सारी इन्फॉर्मेशन कवर होती है, लैंड रिकॉर्ड, सारा प्रोसेस, कोई भी मान लो ग्रीवेंस रिड्रेसल है वो भी कवर होता है, यानी कि दुख निवारण समस्या कोई भी आती है किसान को, उसका निवारण किया जाता है। इसके लिए कैंपेन चलाया जा रहा है ये मेरी पॉलिसी मेरे हाथ का कैंपेन अभियान। अब तक की परफॉर्मेंस क्या रही है इसकी? अब तक 5.5 करोड़ फार्मर ने एप्लीकेशन पर ईयर दी है इसमें, और लगभग 30 करोड़ से ज़्यादा फार्मर की एप्लीकेशन आई है इंश्योरेंस कराने के लिए इस स्कीम के अंदर। पाँच साल के पीरियड में 8.3 करोड़ फार्मर एप्लीकेशन से ज़्यादा इसमें बेनिफिट हुए हैं, इनको सहायता मिली है। और बीस हज़ार करोड़ फार्मर का शेयर है इसमें, यानी कि फार्मर ने बीस बीस हज़ार करोड़ दिया है इंश्योरेंस कराने के लिए सा, सारे फार्मर को मिला के। और 95,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा लगभग इसमें गवर्नमेंट ने सहायता दी है। ये इतनी कितनी रकम है, इसको कोई याद करने की जरूरत नहीं है आपको। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना क्या है इसके बारे में पढ़ते हैं। वन नेशन वन स्कीम की थीम लाइन है इसकी, जैसे वन नेशन वन इलेक्शन की थीम है, या वन नेशन वन कोई भी मान लो स्कीम चला रखी है बहुत सारी ऐसी गवर्नमेंट ने, तो इसी तरह से जैसे one nation one ration card है, इसी तरह से वन नेशन वन स्कीम हो फार्मर्स के लिए। पहले दो स्कीम चली हुई थी फार्मर की क्रॉप की इंश्योरेंस के लिए, एक नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम और एक दूसरी थी इसी के आगे बस मॉडिफाइड लगा दो, modified national agriculture insurance scheme, NAIS और एम नाइस। इन स्कीम को दोनों को रिप्लेस कर दिया इसने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, यानी कि इन दोनों को मिला के एक स्कीम बना दी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2016 में लॉन्च की। और इसमें सारी फूड और ऑयल सीड क्रॉप कवर है, जितनी भोजन की क्रॉप है और तेलीय क्रॉप, और एनुअल कॉमर्शियल और हॉर्टिचल हॉर्टिकल्चर क्रॉप भी कवर है। हॉर्टिकल्चर में आता है आपका फल, सब्जियां, ड्राई फ्रूट वगैरह, ये सब हॉर्टिकल्चर में आते हैं। इसमें प्रीमियम की राशि जो होती है, जो किसान भरता है फार्मर, खरीफ क्रॉप के लिए टू परसेंट देता है। मान लो इंश्योरेंस के लिए सौ रुपये देने हैं, सौ रुपये में से दो रुपये देगा किसान, बाकी का कौन देगा? सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट देगी। और खरीफ क्रॉप के लिए दो परसेंट है। खरीफ क्रॉप बोलते हैं जो भाई साहब जून से लेकर सितंबर में बोई जाती है, उन फसल को खरीफ बोलते हैं। और किसान 1.5 परसेंट प्रीमियम देगा रबी क्रॉप के लिए। रबी क्रॉप विंटर की क्रॉप होती है, सर्दियों वाली, जो नवंबर से लेके मार्च के बीच में बोई जाती हैं और काटी जाती हैं। और जो हॉर्टिकल्चर या एनुअल कॉमर्शियल क्रॉप हैं उनके लिए 5 परसेंट प्रीमियम देगा किसान, और बाकी का सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट देंगी।
ऑब्जेक्टिव क्या है इसका टारगेट? टारगेट तो यही है भाई साहब, किसानों की जो इनकम है उसको डबल करना और किसानों की, किसानों के जो आपदा संकट की वजह से फसल फेल हो जाती हैं उसको बचाना है नेचुरल क्लेमिटीज से, पेस्ट से या डिसीज से, यानी कि किसानों की जो इनकम है उसको स्टेबलाइज करना है, इनकरेज करना किसानों को मॉडर्न एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करने के लिए और एग्रीकल्चर के लिए क्रेडिट फ्लो बढ़ाना है। क्रेडिट का मतलब किसानों के लिए अच्छा खासा पैसा रहे, जब वो इंश्योरेंस कराएँगे तो उन्हें कोई डर नहीं होगा, अगर फसल ख़राब भी हो जाएगी तो कंपनी उन्हें पैसा दे देगी। कवरेज कितना है, कौन कौन कवर है इसमें, हमने पढ़ी लिया है, food, oil seed, annual commercial horticulture crop है इसमें। फसल बीमा योजना के बाद फसल बीमा योजना का ही सेकंड फेज लॉन्च किया था। सेकंड फेज में कंप्लीटली इसको वॉलंटरी बना दिया। पहले देखो इसमें मैंडेटरी था, अनिवार्य था, लेकिन अभी ये क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है जो फसल बीमा योजना कंप्लीटली वॉलंटरी है। वॉलंटरी का मतलब अपनी मर्जी से किसान चाहे तो इंश्योरेंस करा सकता, नहीं चाहे तो नहीं करा सकता है। हंड्रेड परसेंट वॉलंटरी है। 2020 के खरीफ सीजन से, जब जून का पीरियड चला था खरीफ सीजन का, जब चावल धान बोए जाते हैं उस टाइम से ये हंड्रेड परसेंट वॉलंटरी बना दिए। सेंट्रल सब्सिडी भी लिमिट कर दी है। सेंट्रल गवर्नमेंट भी क्या है, जो प्रीमियम की राशि है उसको क्या है थर्टी परसेंट तक लिमिट रखेगी, थर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं देगी अनइरिगेटेड एरियाज़ के लिए, जहाँ पे सिंचाई की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है उनके लिए थर्टी परसेंट, और जहाँ पे किस किसान के लिए सिंचाई की फैसिलिटी अवेलेबल है इरिगेटेड एरियाज़ के लिए वहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रीमियम देगी। यानी कि जैसे सौ रुपया देना इंश्योरेंस के लिए पर मंथ, टू परसेंट तो भाई साहब खरीफ के लिए दे रहा है ना किसान, उसमें से बाकी का बचा ट्वेंटी फाइव परसेंट देगा सेंट्रल गवर्नमेंट और बाकी का स्टेट गवर्नमेंट। थर्टी परसेंट देगा सेंट्रल गवर्नमेंट अनइरिगेटेड एरियाज के लिए, बाकी का स्टेट गवर्नमेंट। इस तरह से स्टेट के लिए मोर फ्लेक्सिबिलिटी है। अगर चाहे तो स्टेट गवर्नमेंट जो एरिया कोई भी है वहाँ पे जो क्राइटेरिया डिफाइन किए गए हैं ना कि इस इसके लिए इंश्योरेंस दिया जाएगा, जैसे मान लो कोई भूकंप आ जाए या ओले पड़ जाए, ये कोई क्राइटेरिया रखे हुए हैं, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो और भी ये क्लाइमेटी के क्लाइम क्लाइमेटी के संकट के डिजास्टर के क्राइटेरिया उनको बढ़ा सकती है। फसल बोने के या कोई और क्लेमिटी या मिड सीजन एडवर्सिटी आ जाती है, पोस्ट हार्वेस्ट लॉस हो जाता है, मान लो किसानों की फसल को जंगली जानवर खराब कर जाएं, हाथी आ जाएं, हाथी फस खेत में घूम जाएं और फसल को तोड़ जाएं, तो इससे भी जो नुकसान होता है इसको भी इंश्योरेंस में कवर किया जा सकता है स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो। नेक्स्ट टॉपिक है इसमें पेनलाइजिंग द पेंडेंसी. अगर मान लो प्रीमियम की राशि दी और अगर 31 मार्च तक स्टेट अपना शेयर रिलीज नहीं करता है 31 मार्च तक खरीफ सीजन के लिए और 30 सितंबर है सितंबर रबी क्रॉप के लिए, जब तक अपना नहीं देता है शेयर स्टेट, तो उसके बाद सब्सिक्वेंट सीजन में पार्टिसिपेट करने के लिए अलाउ नहीं किया जाएगा उस स्टेट को, उस राज्य को।
इन्वेस्टिंग इन आईसी एक्टिविटीज़, देखो जो इंश्योरेंस कंपनी है ना, अगर मान लो किसान की फसल खराब नहीं हुई तो उसको बीमा नहीं मिलेगा, तो सारा जो पैसा का जो इंश्योरेंस कंपनी के पास आया, जो कंपनी ने इंश्योरेंस किया है उसको फ़ायदा हो जाएगा, सारा बेनिफिट होगा। तो इसको देखते हुए गवर्नमेंट ने ये सेकंड फेज में ये किया कि जो इंश्योरेंस कंपनी है जितना भी उसका पैसा उसके पास आया उसका point five percent information education communication के लिए खर्च करना पड़ेगा, यानी कि अवेयरनेस, जागरूकता फैलानी पड़ेगी, एजुकेशन देनी पड़ेगी किसानों को, खर्च करना पड़ेगा इतना पैसा जो भी इंश्योरेंस का आया है पॉइंट फाइव परसेंट। नेक्स्ट टॉपिक है यूनेप फ्रंटियर रिपोर्ट, Prelims और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है ये। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, इसकी रिपोर्ट आई है ये। यूनेप एक देखो प्रोग्राम है यूनाइटेड नेशन का ही, ये 1972 में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, कॉन्फ्रेंस एनवायरनमेंट कॉन्फ्रेंस, ये स्टॉकहोम में हुई थी 1972 में, उन्नीस सौ बहत्तर में। स्टॉकहोम स्वीडन है ना भाई साहब, स्वीडन, स्वीडन की कैपिटल है स्टॉकहोम, ये वाला स्वीडन। यहाँ पे एक मीटिंग हुई थी 1972 में एनवायरनमेंट के लिए यूनाइटेड नेशन की, तभी से ये बनाया गया था 1972 में यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय, वो कीनिया की कैपिटल नैरोबी में है। कीनिया कहाँ पे है? ये कीनिया अफ्रीकन कंट्री है, ये वाला जो दिखाई दे रहा है आपको ब्राउन कलर का, यहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। ये जितने भी इन्वायरमेंटल इश्यूज होते हैं, पर्यावरण से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है, समस्याएं हैं, उनको देखता है, उनकी रिपोर्ट वगैरह तैयार करता है, रिलीज करता है यूनेप। इसी ने अभी लेटेस्ट एनुअल फ्रंटियर रिपोर्ट जारी की है, हर साल जारी करता है ये। ये फोर्थ एडिशन है, ये स्टार्ट किया गया था 2016 में, अब ये चौथा एडिशन आया फ्रंटियर रिपोर्ट का। कोविड नाइन्टीन से पहले चार साल पहले इसने ये भी अलर्ट किया था कि जूनोटिक डिसीज़ का खतरा बढ़ता जा रहा है। जूनोटिक डिसीज ऐसी डिसीज का मतलब बीमारी, ऐसी डिसीज होती है जूनोटिक डिसीज जो जंगली जानवरों से ह्यूमन में आती हैं, मानव में आती हैं, तो इनका खतरा बढ़ता जा रहा है। इसने अपनी रिपोर्ट में पहले भी बोला था फोर्थ, फोर्थ एडिशन में, इसने फर्स्ट जो पब्लिश की थी रिपोर्ट 2016 में रिपोर्ट पब्लिश की थी, उसके बाद ये हर साल पब्लिश करता आ रहा है। और अब जो रिपोर्ट पब्लिश की है, लेटेस्ट रिपोर्ट पब्लिश की है, इसने बताया कि इन्वायरमेंटल इशू क्या क्या हैं। तीन इन्वायरमेंटल इशू इसने हाईलाइट किए हैं अपनी रिपोर्ट में। इसने फोकस एरिया रखा है अर्बन नॉइज़ पॉल्यूशन का, सिटी एरियाज में जो साउंड पॉल्यूशन है, नॉइज़ पॉल्यूशन, ध्वनि प्रदूषण, वो बढ़ता जा रहा है। वाइल्ड फायर बढ़ती जा रही है, जंगलों में जो आग लगती है वो बढ़ी जा, बढ़ती जा रही है, और फिनोलॉजिकल शिफ्ट हो रहा है। इनके रिपोर्ट में इनको देखते हुए इसने तीन टॉपिक रखे हैं और हाईलाइट किया है ट्रिपल प्लानिटरी क्राइसिस का, कि तीन संकट बढ़ते जा रहे हैं हमारे प्लानिट पे, अर्थ पे। एक तो क्लाइमेट चेंज का, दूसरा पॉल्यूशन का, प्रदूषण का, तीसरा है बायोडाइवर्सिटी लॉस का। बायोडाइवर्सिटी मतलब जैव विविधता, यानी कि किसी पर्टिकुलर एरियाज में कितने प्लांट एंड ट्रीज है, यानी कि variety of plant and trees या एनिमल्स, उन सबको मिलाकर बायोडाइवर्सिटी बोलते हैं उस एरिया की। तो इसका भी लॉस हो रहा है, इसका भी नुकसान हो रहा है।
कंसर्न प्रॉब्लम क्या क्या जताई है इसने? इसने कंसर्न जताई है कि जो वाइल्ड फायर है वो आने वाले साल में और ज़्यादा बढ़ती जाएंगी। ग्रीन हाउस गैस इमिशन की वजह से टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और जंगलों में आग के जो जितने भी सिचुएशन है और ज़्यादा बढ़ती जाएंगी। वनरेबल एरियाज हैं कुछ, सिटी एरियाज को ज़्यादा वनरेबल बताया। वनरेबल का मतलब कमज़ोर, इनमें ज़्यादा आग लगने की समस्या है क्योंकि सिटी एरिया क्या है, फॉरेस्ट एरियाज की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और जो ये एरियाज हैं फॉरेस्ट से लगते हुए area, land urban interface area, उनमें आग लगने के ज़्यादा खतरे हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे यूनाइटेड स्टेट्स में एक स्टेट है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में, अमेरिका में एक राज्य है प्रोविंस कैलिफोर्निया, वहाँ पे जो फायर के केस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। लाइटनिंग और पॉल्यूशन के, जो बिजली गिरती है भाई साहब बारिश के समय पे या पॉल्यूशन प्रदूषण, इसका भी इंसिडेंट है, इसके भी जो इंसिडेंट है घटनाएं बढ़ती जाएंगी। फायर इंड्यूस्ड थंडरस्टॉर्म, फायर की वजह से, आग की वजह से थंडरस्टॉर्म के केस और ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। नॉइज पॉल्यूशन सिटी में और ज़्यादा बढ़ता जाएगा, जिसकी वजह से पब्लिक हेल्थ को नुकसान होगा। यानी कि हाई लेवल साउंड किससे निकलेगी, रोड ट्रैफिक की वजह से, रेलवेज की वजह से, इनकी वजह से ह्यूमन हेल्थ पे बुरा प्रभाव देखने को मिलेगा। फिनोलॉजिकल शिफ्ट भी देखने को मिलेगा, यानी कि जो स्पीसीज का है, स्पीसीज में प्लांट, ट्री या एनिमल, बर्ड वगैरह, इनकी जो लाइफ साइकिल की स्टेज है ना उसमें चेंज हो देखने को मिलेगा इन्वायरमेंटल कंडीशन की वजह से। नेक्स्ट है कि इन जो ये फिनोलॉजिकल शिफ्ट होंगे, जब देखो इन्वायरमेंट चेंज होगा, अभी मान लो सूरज निकलता है छः बजे तब भी निकलेगा, लेकिन क्या होगा, हीट है जो या टेम्परेचर है वो घट बढ़ जाएगा, कहीं पे घटेगा कहीं पे बढ़ेगा, कहीं पे फ्लड आएगी बाढ़, कहीं पे ड्रॉट आएगी, इसकी वजह से फिनोलॉजिकल शिफ्ट होगा और जो स्पीसीज हैं उनकी लाइफ साइकिल में चेंज होगा, यानी कि एनिमल्स जो जिस टाइम पे जागते हैं सोते हैं उनमें चेंज आएगा। तो इनके जो एनवायरनमेंट से मैच है ना अभी इनकी लाइफ साइकिल, उसका मिसमैच देखने को मिलेगा, मिसमैच देखने को मिलेगा। मेजर रिकमेंडेशन क्या दी है, सिफारिश क्या दी है यूनेप ने कि इन जो ये बढ़ते जा रहे हैं खतरे, इनसे लड़ने के लिए, निपटने के लिए क्या क्या करना चाहिए। पहला रिकमेंडेशन सिफारिश ये दी है कि अर्बन एनवायरनमेंट में वेजिटेशन को इंक्रीज करो, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाओ, फॉरेस्ट एरिया डेवलप करो अर्बन एरियाज में, और अर्बन एरियाज की प्लानिंग करो इस हिसाब से कि उसके physical features, natural factor, purpose, usage, user community सबका ध्यान में रखते हुए प्लानिंग करो अर्बन एरियाज की। हाईवे या रेलवेज पे नॉइज बैरियर लगाओ, जैसे मान लो यहाँ से हाईवे निकल रहा है, सड़क निकल रही है, आसपास ऐसे पेड़ लगाओ जो साउंड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ऐसे पेड़ होते हैं जो साउंड को, ध्वनि को सोख लेते हैं और जिनकी वजह से आवाज़ दूर तक नहीं जाती, वहीं पे सोख लेते हैं उसको। तो इनके आसपास ऐसे नॉइज बैरियर लगाओ, पेड़ पौधे या कोई ऐसी टेक्नोलॉजी जो साउंड को एब्जॉर्ब कर ले, नॉइज को एब्जॉर्ब कर ले। कुछ प्रिवेंटिव अप्रोचेज अपनाओ वनरेबल ग्रुप के लिए। नेक्स्ट है कि इसमें लॉन्ग वेदर, जो लॉन्ग रेंज वेदर फोरकास्टिंग है उसके लिए सैटेलाइट का डेटा इकट्ठा करो और सैटेलाइट के थ्रू रिमोट सेंसिंग कैपेबिलिटीज़ के थ्रू जो फोरकास्टिंग की कैपेबिलिटी है उसको इंक्रीज करो ताकि कोई संकट आए कहीं पे पहले से ही उसकी भविष्यवाणी की जा सके। इकोलॉजिकल कनेक्टिविटी को इंक्रीज करो, जेनेटिक डाइवर्सिटी को प्रमोट करो और सक्सेसफुल अडेप्टेशन के चांसेस बढ़ाओ इसकी वजह से। क्योंकि देखो जेनेटिक डाइवर्सिटी मान लो डिफरेंट डिफरेंट पेड़ पौधे प्लांट ट्रीज एक साथ रहेंगे तो बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज होगी, उसकी वजह से ये जो थ्रेट है वो कम होगी, रिड्यूस होगी। जो फिनोलॉजी है इसका मतलब ये होता है कि देखो कोई भी स्टेज की लाइफ साइकिल स्टेज होती है, मान लो किसी एनिमल की, प्लांट की, ट्रीज की, किसी की भी, उसकी टाइम में जो चेंज होता है इकोसिस्टम में, किसी भी इकोसिस्टम में इन्वायरमेंटल फोर्सेज की वजह से, पर्यावरण की फोर्सेज की वजह से उसकी इकोसिस्टम में अगर चेंज होता है लाइफ साइकिल में, जैसे मान लो कोई पेड़ पौधा है, जंगली जानवर है, वो यहाँ पे रहता है इस एरिया में, लेकिन इन्वायरमेंटल फोर्सेज की वजह से प्रदूषण हुआ या इन्वायरमेंटल चेंज हुआ, क्लाइमेट चेंज हुआ, टेम्परेचर चेंज हुआ, इसकी वजह से किसी इकोसिस्टम में जहाँ पे जंगली जानवर रहते हैं उनकी लाइफ साइकिल में चेंज हो गया। इस कंडीशन के हिसाब से जैसी कंडीशन चेंज हो रही है उसके इंटरेक्शन दूसरे स्पीसीज के इंटरेक्शन में चेंज हो गया, मतलब एक स्पीसीज दूसरे स्पीसीज से, एक एनिमल दूसरे एनिमल से जो इंटरेक्ट करता है, मतलब मिलते जुलते हैं, या प्लांट ट्री एक, एक दूसरी ट्रीज के पास रह लेते हैं और ग्रो हो जाते हैं, उग जाते हैं, तो इनमें जो चेंज होएगा, चेंज होने के टाइमिंग कोई, इसी को बोलते हैं फिनोलॉजी। ये जो प्लांट एनिमल हैं, चाहे टेरेस्ट्रियल एरिया पे हो, लैंड पे, भूमि पे हो, चाहे एक्वाटिक एनिमल हो या प्लांट हो, यानी कि जल में रहते हो या मैरीन हो, या समुद्र में हो इकोसिस्टम कोई भी, इनमें टेम्परेचर की वजह से चेंज होगा, डे लेंथ रेनफॉल की वजह से जो चेंज होगा, इनके लीफ में, पत्तों में, फ्लावर में, फ्रूट में, फूल में, बीड में, नेस्ले में, पोलिनेट में, या माइग्रेट होंगे कुछ एनिमल, इनमें जो शिफ्ट होगा ये शिफ्ट ही सब कुछ ये फिनोलॉजी में आता है। तो यही थे आज के टॉपिक। एक टॉपिक और है, देखो विवेक ने पूछा था आर ई आई टी और इनविट, इनमें क्या फ़र्क है। ये इकोनॉमी के टॉपिक है, वैसे हमने किसी लेक्चर में इनको अच्छे से कवर किया था और डिस्कस किया था करंट अफेयर के किसी टॉपिक में। ये देखो आर ई आई टी और I N V I T क्या है, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, इसका मतलब है रियल रिट का, और इनविट का मतलब है investment, investment infrastructure trust. I N V का मतलब इन्वेस्टमेंट और इसका मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर और इस टी का मतलब ट्रस्ट। ये दोनों एक ट्रस्ट हैं। ट्रस्ट का मतलब ये मान लो कि भाई साहब ये ना म्यूचुअल फंड की तरह है। म्यूचुअल फंड आप जानते हो क्या होता है? देखो आप शेयर और बॉन्ड तो जानते हो ना, शेयर बॉन्ड तो बनाने की बताने की जरूरत नहीं है। जैसे मान लो ये कागज़ है, इस पे लिखा है शेयर या बॉन्ड, शेयर बॉन्ड है। आजकल तो ऑनलाइन ही खरीदी जा सकते हैं शेयर बॉन्ड वगैरह। उस पर कंपनी का नाम लिखा होगा, अपनी स्टैंप लगी होगी, कितने का है, इस पे शेयर कितने का है, वो राशि लिखी होगी, इसकी कीमत।
अगर मान लो किसी कंपनी का शेयर इतना महँगा है, मान लो एक करोड़ रुपए का है, तो भाई साहब हर आदमी एक करोड़ रुपए का शेयर या बॉन्ड थोड़ी ना खरीद सकता है, समझ रहे हो। इसके लिए क्या करते हैं, कुछ आदमी इकट्ठा होके आते हैं और मान लो A B C D E F G बहुत सारे आदमी आ गए इकट्ठा हो गए और इन्होंने एक डब्बा बनाया, ये मान लो इसमें अपना पैसा इकट्ठा किया, अपना पैसा इकट्ठा किया और इसको मैनेज करने के लिए एक आदमी अपॉइंट कर दिया। ये देखेगा कि भैया ये पैसा आपको जाँच रखनी है, मॉनिटर करना है और हमारे पैसे की देखभाल करनी है। अब ये पैसा ये डाल दिया इस डिब्बे में। अब ये क्या है, बहुत सारे दस पंद्रह बीस चालीस सौ डेढ़ सौ हज़ार आदमी इकट्ठा होके आए, इन्होंने कुछ कुछ रुपए डाले अपने और फिर इन्होंने इन्वेस्ट किया। जो ए कंपनी थी जिसका वन करोड़ रुपए का शेयर था, अब खरीद लिया। अब इसी को बोलते हैं म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल मतलब एक साथ बहुत सारे लोग आए फंड शेयर खरीदने के लिए, इन्वेस्टमेंट मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए, निवेश करने के लिए। कुछ इसी तरह के ये म्यूचुअल फंड है, रिट और इनविट। इन दोनों में फ़र्क ये है कि जो इनविट है ये तो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है, यानी कि इसमें जो पैसा है वो इंफ्रास्ट्रक्चर में ही इन्वेस्ट होगा। मान लो कोई रोड बन रहा है, कोई रेलवे बन रही है, ऐसी कंपनी है कोई रोड रेलवे बना रही है, उसका शेयर खरीद लिया, उसका मान लो बॉन्ड खरीद लिया, क्योंकि ये लंबे समय का होता है। एक ये फर्क भी है, क्योंकि देखो रोड रेलवे बनने में काफ़ी लंबे समय लगता है, एक दो तीन चार पाँच दस साल भी लग जाते हैं रेलवे बनने में, तो भाई साहब समझ रहे हो, तो ये लॉन्ग टर्म का है। लेकिन इसमें क्या है, जब इनमें इन्वेस्टमेंट बढ़ती है इनविट में, तो क्या होगा हमारे इंडिया में, अगर मान लो इनविट में इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी तो इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा ना, रोड रेलवेज पोर्ट वगैरह ये डेवलप होंगे। और अगर रिट में इन्वेस्टमेंट होगा, ये भी इस तरह का ये म्यूचुअल फंड, इसमें क्या होता है, इसमें रियल एस्टेट में होता है। रियल एस्टेट का मतलब होता है कोई भी बिल्डिंग, जैसे बिल्डर है बिल्डिंग बनाता है, ये सब किसमें आते हैं, रियल एस्टेट में। तो इसमें अगर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी, मान लो किसी कंपनी का शेयर खरीद लिया रियल एस्टेट का, वो जब बिका तो उसे फ़ायदा होगा जिसने भी खरीदा, ए बी सी आदमी जिसने भी, तो इसमें इन्वेस्टमेंट किया रियल एस्टेट में, रिट में, तो इस ट्रस्ट में पैसा डाला किसी ने रिट में, ये ट्रस्ट बना हुआ है, एक फंड बना हुआ है, ये मान लो रिट नाम का, इसमें जिसने भी पैसा डाला फिर इन्वेस्टमेंट होगा आगे रियल एस्टेट में पैसा लगाएँगे सारा जो भी इसमें फंड आया है, समझ रहे हो। उससे जो फायदा होगा, जिसने भी पैसे लोगों ने डाले सबको इतना, जितने परसेंट डाले उतना परसेंट फायदा हो जाएगा। मैथ में आपने पार्टनरशिप का कंसेप्ट तो पढ़ा होगा, पार्टनरशिप सेम ऐसा ही है, पार्टनरशिप करके ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, समझ गए। तो ये शॉर्ट टर्म के होता है रियल एस्टेट, क्योंकि देखो बिल्डिंग वगैरह तो मैक्सिमम छः महीने पाँच महीने एक महीने एक साल में बन जाती है। और ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे रोड रेलवेज और आपका आपका हो गया पोर्ट वगैरह, इनमें काफ़ी लंबा समय लग जाता है। तो दोनों में एक ये भी डिफरेंस है, इनविट लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट है और रियल एस्टेट शॉर्ट टर्म के लिए होती है, लगभग एक साल के लिए दो साल के लिए इतना होता है। होते इसलिए ही हैं, बस ये म्यूचुअल फंड की तरह ही होते हैं, बस यही है इसमें।